हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी मध्यप्रदेश की 2021 की योजना और अभियान के बारे में और उसके बारे में मैं डिटेल में डिस्कस करूंगी और उसके इम्पोर्टेंट फैक्ट्स आपके साथ शेयर करूंगी। इसके पहले मैंने इसका पार्ट फर्स्ट और सेकंड बनाया है, यदि अभी तक कि आपने नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी है, उसमें क्लिक करके आप इजीली उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आज की फर्स्ट जो योजना है वो है मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना। इसकी शुरुआत हुई थी 7 मई 2021 को। ये एमपी गवर्नमेंट ने अपने प्रदेश के गरीब और आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों को कोविड के निःशुल्क उपचार के लिए इसे स्टार्ट किया है। इसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों हॉस्पिटल में फ्री इलाज होगा, फ्री उपचार होगा। अगली योजना है कोविसेल्फ रोड। ये इंदौर शहर से स्टार्ट हुई थी कोविड नाइन्टीन महामारी के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए। इसमें लोगों को वैक्सीन के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा, एनकरेज किया जाएगा कि वे वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं। इसलिए 16 जून 2021 को लालटेन चौराहा से जंजीरवाल वाला चौराहा तक की सड़क को राज्य के जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट द्वारा कोविसेल्फ रोड घोषित किया गया। इसमें इस रोड को कोविड प्रोटोकॉल की मॉडल रोड घोषित किया गया है। इसमें स्वास्थ्य विभाग द्वारा एक सेंटर बनाया जाएगा। यह पूरा अभियान आईएमए इंदौर ब्रांच, चिकित्सा विभाग मोइरा सरिया, पुलिस प्रशासन, रहवासियों के सहयोग से चलाया जाएगा। अगली योजना है मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना। ये 7 फरवरी 2021 को ग्वालियर प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री द्वारा चालू की गई थी। इसमें असहाय बुजुर्ग और दिव्यांग को घर पर ही राशन मुहैया करवाने के लिए, ताकि वे किसी पे निर्भर ना रहें, इसलिए ग्वालियर जिला प्रशासन ने इसे चालू किया है।
ग्वालियर ज़िले की इस योजना को बतौर मॉडल पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा और इसमें टोटल तीन हज़ार छः सौ सात वृद्ध और दिव्यांगों के घर पर शासकीय उचित मूल्य की दुकान से राशन पहुंचाया जाएगा। इसमें पैंसठ वर्ष और उससे अधिक के बुजुर्गों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है मेरा गांव कोरोना मुक्त अभियान। ये भी इंदौर ज़िले के खुड़ैल और सांवेर से स्टार्ट किया गया है 6 मई 2021 को। इसमें ग्रामीण क्षेत्र में कोरोना से निपटने के लिए ग्राम पंचायतवार पर विशेष ध्यान रखा गया है और घर घर पर सर्वे अभियान स्टार्ट किया गया है। संदिग्ध मरीजों को आइसोलेट किया गया है, जिन्हें ऐसा लग रहा है कि कोविड है उन्हें आइसोलेट किया गया है और ग्रामीण स्तर में निगरानी को बढ़ाया गया है और जनप्रतिनिधियों से अपील की गई है कि अपने गांव, चौपाल और चौराहों पर सामूहिक संगठन बनाकर लॉकडाउन का सख्ती से पालन करें। अगली है मैं कोरोना स्वयं सेवक हूँ अभियान। इसमें कोरोना की दूसरी लहर से निपटने के लिए मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा इसे स्टार्ट किया गया है। इसमें लोगों को अपने आप को कोरोना वॉलेंटियर के रूप में रजिस्टर करना होगा और कौन सी वेबसाइट पे करना होगा, M P my G O V dot in पर रजिस्टर करना होगा वन एट वन पर कॉल करके। इसमें स्वयं सेवक सरकारी व्यवस्था के अतिरिक्त वैक्सीनेशन स्वयं सेवक और चिकित्सा सुविधा स्वयं सेवक के रूप में आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। स्वयं सेवक का कार्य क्या रहेगा? मास्क लगाने के लिए लोगों को प्रेरित करना और आग्रह करना, मास्क उपलब्ध कराना, जिसके पास मास्क नहीं है उन्हें मास्क लगाने के लिए प्रेरित करना। अगली है एक कैमरा मेरा भी अभियान। इसमें इंदौर से बढ़ते, इंदौर में जो बढ़ रहे हैं अपराध, उन्हें रोकने के लिए शहर की सुरक्षा के लिए पुलिस द्वारा ये एक कैमरा मेरा अभियान स्टार्ट किया गया है। इसमें कैमरे लगाए जाएंगे जगह जगह पर। पुलिस द्वारा शहर के सभी सरकारी, निजी प्रतिष्ठानों और घरों में लगे करीब अस्सी हज़ार सीसीटीवी कैमराज के डेटाबेस का जो काम है वो स्टार्ट किया गया है।
फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे सारे वीडियोस की सीरीज़ रेगुलरली देखते रहिए। Thank you friends.